देखिए आज आपको लागत लेखांकन से लाभों के बारे में हम चर्चा करेंगे लागत लेखांकन से बहुत लोगों को लाभ होता है कई सारे स्टेक ओल्डर्स हैं जिनको लागत लेखों से लाभ होता है इसमें वो खिरूप से जैसे प्रबंदक हैं, करमचारी हैं, सरकार हैं, जनसाधारण हैं, इन कई लोगों को इससे बहुत लाव होते हैं, हम एकेक करके इनका अध्यन करेंगे सबसे पहले हम देखते हैं प्रबंधकों को लाभ कि प्रबंधकों को इससे क्या-क्या लाभ होते हैं प्रबंधकों को लाभों में हम बता सकते हैं कि लागत लेखांकन जो है वो प्रबंधकों का एक आवश्चक उप्रण माना गया है इसको management को बहुत सारे decision लेने में कई सारी सुचनाओं के आवश्चक्ता पढ़ती है वो सुचनाओं लागत लेखों से हमें प्राप्त होती है और उन सुचनाओं के अधार पर management कई प्रकार के नेड़ने समय समय पर लेता रहता है इसलिए ये कहा जा सकता है कि लागत लेखांकन प्रबंद के नेड़ने के लिए एक आधार शिला है लागत लेखांकन के प्रबंद को जो लाब हैं उसमें इस प्रकार से उनको लाब मिलते हैं जैसे उत्पादन के एक्षेतर में, उत्पादन के एक्षेतर में लाब जो होते हैं मुख्य रूप से सामगरी पर नियंत्रन, सामगरी कई प्रकार की होती है, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, स्रम पर नियंत्रन, स्रम पर नियंत्रन किया जाता है और अप्रेट्यक्ष्वे तो हम अधिक लाब की इस्थिती में होते हैं इसी प्रकार से बहुत सारी ऐसी योजनाई होती है ऐसे प्रक्रिया होती है ऐसे कारे होते हैं जिन से व्यवसाय को लाब नहीं हो रहा है ए लाब प्रद होती है और लाब प्रद जिनमें ऐसी हैं जिसमें कम लाब होता है तो यदि हम लागत लेके रखेंगे तो हमें इन चीजों की जानकरी मिल जाती है विशेश रूप से जब हम प्रोसस कोस्टिंग अपनाते हैं प्रक्रिया लागत की विदी अपनाते हैं उसके आधार पर हमको यह पता चल जाता है कि किस प्रोसस से लाब हो रहा है और किस प्रोसस से लाब नहीं हो रहा है तो जिस प्रोसस से लाब नहीं हो रहा है हम उसको बंद कर सकते हैं दूसरा विक्रे के खेतर में तो विक्रे के खेतर में हमें क्या लाब मिलता है अग्रण करने के लिए उसकी हम विक्रल्य का फॉर्मूला क्या है कॉस्ट प्रोफिट। तो जब तक हमें कॉष्ट पता नहीं होगी किसी प्रोड़क्ट की कि हमारी लागत कितिनी आई तब तक हम उसमें प्रोफिट जोड के हम उसकी सेलिंग प्राइस या उसकी टेंडर प् तो लाब हानी के संबन में अलग-अलग विभागों में होने वाले लाबों का हमें ग्यान हो जाता है जवसाय में कई प्रकार के विभाग होते हैं हर विभाग का लाब हम अलग-अलग याद कर सकते हैं तो जिस विभाग में लाब नहीं हो रहा उसको बंद किया जा सकता है य तो उसमें हमें यह अलग अलग वस्तियों के बारे में हमें यह पता चले कि इतना प्रॉफिट है। इसमें इतना हानी हो रही है। तो उस इसाब से हम नें सही समय पर उसमें ले सकते हैं। तीसरा उत्पादन से होने वाले कुल लाभ का ग्यान, जब साइक अंतरगत जो हम उत्पादन करते हैं, उन उत्पादन में कई प्रकार के जो है वो हम व्याद करते हैं, जिसमें टोटल प्रोफिट कितना हमें हुआ है, उसकी जानकरी हम इसके अंतरज है वो प्राप्त आसान से हम कर सकते हैं उत्पादन के संबन जैसे माल लिए कोई ब्याज कितना है लाभान्ष कितना है जिस उत्पादन के संबन में ऐसी चीजे नहीं है उसको हम इग्लोर कर सकते हैं इसी प्रकार फिर अन्य सामाने निर्णय लेने में सहायक तो अन्य सामाने निर्णय लेने में सहा प्लाइक में नए प्लांट का जब क्रे किया जाता है तो उसके आधार पर हम ये ग्याद करते हैं कि पुराने प्लांट को ही चालू रखा जाए या नया प्लांट इस्थापित किया जाए तो ये निर्णा लेने में भी लागत लेखानकन सहायता करता है इसी प्रकार से नये प्लांट की इस्थापना के लिए इस्थान का चैन तो नया प्लांट हम जो इस्थापित करते हैं तो उसकी जगे एक निश्चित जगे होना आवश्चक है हम उसी जगे नया प्लांट लगाना चाहेंगे जहां पर हमें कच्चा माल अच्छी तरह उपलब्द हो कुशल स्र कि लागत लिखांकन जो है इसके माध्यम से कई प्रकार की वैकल्पी की स्थितियां होती हैं कि उसमें हमको निर्ना लेना पड़ता है कि हम हम प्लान ए काम ए पे काम करें या प्लान भी पे काम करें जैसे आपको कोई वस्तु कार खाने में बनवाना लाप्रत होगा या उसको बाजार से बना बनाया खरीदना लाप्रत होगा जैसे मालनी यह एक आटो मोबाईल कमपनी है स्कूटर बनाती है अब इसकूटर में प्रबंद्गों से संबंदित लाव हैं जो प्रबंद्गों समय समय पर कई प्रकार के निर्णय लेने में हैल्फुल होते हैं अब आता है करमचारियों को लाव करमचारियों को लागत लेखांगन से क्या लाव होता है तो करमचारियों को बेसिकली प्रत्यक्ष और रहप्रत्यक्ष रूप से कई प्रकार के लाव जो है वो हमें देखने को मिलते हैं इसमें लुची के नुसार कारिका विभाजन की प्रबंद के लागत लिखांगन में करमचारी की जो नियुक्ति में चैन की जो विधी है वो उप्युक्ति विधी कामचारी की तारिक शंता में व्रधि कर सकते हैं। इसे परकार उच्टी उच्टित मस्दूरी एम बोनस की लागत लेखों सही हमें यह प्रमानित कर गिया जाता है कि उस मज़ुरी को जाओ उस करमचारी को यहम ज्यादा मस्दूरी देंगे या ज्यादा बोनस देंगे तो हमें आउटिट कितना मिलेगा, उसकी एफीसेंस कितनी आ रही है उसका हम इसमें ले सकते हैं इसी प्रकार से कारे करने के लिए उट्तम बातावरन कि कारे करने के लिए उत्तम बातावरन हमें इस ठीकρά हमें ल Zac Does the People हमें लेदे waal होता है लागत ले Kentucky माध्यम से य хотел हमें यह में है कि हमारी कोस्ट कम आ रही है और करमचारी के एफीसेंसी बढ़ानी है तो हम वातावण इस प्रकार का निर्मित कर सकते हैं उसका कोस्ट बेनेफिट एनेलेक्सिस करके हम इसको इंपलाई कर सकते हैं इसी तरह से फिर आता है बाईय संस्थाओं को लाग क्योंकि एक व्यवस जो इन्वेस्टर्स हैं संस्था में जो पैसा लगाते हैं उनकी उनके प्रकार से उनकी इस्थिती में उनका आत्म रिक्षन करने में उनको साहिता मिलती है क्योंकि ए लाबकारी जो योजनाई हैं उनसे बचा जा सकता है और लाब दाय कि योजनाओं को हम काम में ले सकते ह इससे संस्था का निश्चित रूप से कायकल को सकता है फिर आता है उप्भोगताओं को लाग कि जो अल्टिमेटली जो उप्भोगता है जिनके लिए हम वस्पों का निर्मान करते हैं उत्पादन करते हैं उनको इससे क्या लाब होगा तो लागत लेखांकन के माध्यम से क्य ही रखना है लेकिन लागत यदि आप कम रखेंगे तो निश्ट दूरुप से उस वस्तू की विक्रमुल्य भी कम होगा कम्पिटीशन के अंतर है इसलिए जी लागत कम होगी तो निश्ट दूरुप से विक्रमुल्य उस वस्तू का विक्रमुल्य कम होगा और विक्रमुल्य कम होगा तो उब्वोग्दा को वही वस्तू जो है वो सस्ती दरों पर प्राप्त हो सकती है सरकार को लाग सरकार को इससे क्या लाव हो सकता है तो सरकार से क्या होगा कि यदि लागत लेके रखे जाते हैं तो लागत लेके रखने से मुनाफ़ा खोरी पर एक प्रकार से रोक जो है वो लग सकती है और उचित गुल्य पर वस्तुएं जो है वो दी जा सकती है सरकार को भी लागत लेके रखें, क्योंकि जिस आपको बदाया कि बहुत सारी कंपनिया ऐसी हैं, जिनने सरकार ने अब लागत लेके रखना आवश्रक कर दिया, तो लागत लेके आवश्रक रूप से लियाब रखेंगे, तो निश्चित रूप से उससे सरकार को भी यह पता चाहे सरकार हो, चाहे भोगता हो, चाहे विन्योचक हो, इन सभी को प्रत्यक्ष या एप्रत्यक्ष रूप से कई प्रतार के लाभ प्राप होते हैं, तो ये लागत लेखांधन से लाभों के बारे में जान करी आपको धीग, धन्यवाद.